दोस्तों, mutual funds के अंदर साढ़े चार हज़ार से ज़्यादा plan में से अगर आप आज भी बेहतरीन plan पिक कर लेते हैं तो आप कम पैसे से भी एक बड़ा फंड बना सकते हैं। हम आपके लिए tata का एक ऐसा धाकड़ फंड लेकर आए हैं जिसके अंदर अगर आप मंथली बेसिस पर सेविंग करते हैं बारह सौ पचानवे रुपये यानी कि एक हज़ार दो सौ पचानवे रुपये, तो इससे आप दस करोड़ रुपए से ज़्यादा का फंड बना सकते हैं। या फिर इसी plan के अंदर आप लमसम एक बार सिर्फ सत्ताईस हज़ार आठ सौ पचास रुपये का निवेश कर देते हैं और इसे निवेश करके आप भूल जाते हैं तो इससे आप दो करोड़ चौबीस लाख रुपए का फंड बना सकते हैं। दोस्तों, mutual funds plan के अंदर पिछले दस साल में ज़बरदस्त ग्रोथ मिली है। यहाँ पर mutual funds में पचास लाख करोड़ रुपए कुल ए यू एम हो चुका है और एक सौ पचास परसेंट से ज़्यादा की ग्रोथ है। पिछले चार पाँच साल के अंदर mutual funds में निवेश करने वालों की तादाद काफ़ी ज़्यादा हुई है और उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि यहाँ पर उन्हें एक अट्रैक्टिव रिटर्न मिला है। बैंक एफ डी की बात करें, एल आई सी की या फिर पोस्ट ऑफिस की, तो ब्याज दर सात साढ़े सात परसेंट आपको मिलता है। लेकिन अगर आप अपने पैसे पर रिस्क लेकर mutual funds में थोड़े पैसे भी निवेश करते हैं तो आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। अगर आपके फ्यूचर के बड़े टारगेट हैं, चाहे से बिजनेस करने का plan हो, एक बड़ा घर खरीदने की बात हो, आपके बच्चों के फ्यूचर की बात हो, इन सब के लिए आपको एक बड़े फंड की ज़रूरत है। तो दोस्तों, उस ज़रूरत को अगर आप आज पूरा करना चाहते हैं तो ये नहीं हो पाएगा। इसके लिए आपको कुछ सालों का इंतज़ार ज़रूर करना होगा। अगर आप आज भी अपनी थोड़ी बहुत इनकम से ही निवेश स्टार्ट करते हैं तो इससे आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। आज हम आपके लिए mutual funds का एक ऐसा ही धाकड़ फंड लेकर आए हैं जिसमें आप कम से कम पैसे निवेश करके एक बड़ा फंड बना सकते हैं। tata का ये फंड है और दोस्तों ये फंड ऐसा है जिसने लगातार जो रिटर्न है वो कमाल का दिया है। mutual funds की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर वो लोग अपने पैसे को निवेश करना चाहते हैं जिनके टारगेट बड़े हैं और जो कम पैसे से ही एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं। लेकिन जब निवेश करने की बात आती है तो mutual funds में कुछ सवाल हमें ज़रूर परेशान करते हैं। उसमें पहला सवाल ये होता है कि अगर हम अपने थोड़े पैसे mutual funds में निवेश करना चाहते हैं तो इसके लिए हम किस फंड का चुनाव करें, या फिर लमसम भी हमारे पास लाखों रुपए नहीं है निवेश करने के लिए, हम कम पैसे से निवेश स्टार्ट करें तो किस फंड का चुनाव करें। तो दोस्तों, अगर आप अपने थोड़े पैसे पर रिस्क ले सकते हैं और आपका टारगेट है एक बड़े फंड बनाने का, तो आप स्मॉल कैप कैटेगरी के फंडों का चुनाव कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पर पोटेंशियल ग्रोथ ज़्यादा है और आने वाले टाइम में यहाँ से आपको एक ज़बरदस्त बेनिफिट मिल सकता है। हम आपके लिए tata का एक ऐसा ही बेहतरीन फंड लेकर आए हैं जो स्मॉल कैप कैटेगरी का फंड है और लगातार इस फंड का रिटर्न पहले भी काफ़ी बेहतरीन रहा है और आने वाले टाइम में भी इस फंड के अंदर आपको एक ज़बरदस्त ग्रोथ मिल सकती है। तो यहाँ पर दोस्तों हम इस फंड की पूरी डिटेल्स चेक करेंगे, कैलकुलेशन करके समझेंगे कि कैसे आप सिर्फ बारह सौ पचानवे से दस करोड़ का फंड बना सकते हैं मंथली बेसिस पर निवेश करके।
या फिर आप सत्ताईस हज़ार आठ सौ पचास रुपये से सवा दो करोड़ रुपए का फंड कितने टाइम के अंदर बना सकते हैं। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहे। ये वीडियो आपके एजुकेशन पर्पज़ के लिए है और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। दोस्तों जिस plan की हम बात कर रहे हैं वो है tata का स्मॉल कैप फंड। दोस्तों ये ऐसा फंड है जिसने लगातार दस बारह साल से कंपाउंड रिटर्न लगभग अट्ठाईस परसेंट का रिटर्न दिया है। यानी जिन लोगों ने सिर्फ सात हज़ार रुपये महीना अब से तेरह साल पहले इस फंड के अंदर निवेश स्टार्ट किया, आज उनके पास एक करोड़ रुपए से ज़्यादा का फंड है, वो भी सिर्फ तेरह साल के अंदर। यानी कि दोस्तों इस फंड ने लोगों को बहुत जल्दी करोड़पति बनाया है क्योंकि लगातार फंड का रिटर्न काफ़ी बेहतरीन रहा है। दोस्तों यहाँ पर पिछले पाँच साल में भी फंड ने तीस परसेंट से ज़्यादा रिटर्न दिया है। तीन साल में फंड का रिटर्न चौंतीस परसेंट, लास्ट वन ईयर में चौवालीस परसेंट और लास्ट सिक्स मंथ में फंड का रिटर्न कमाल का है उन्नीस पॉइंट सात एक परसेंट का। दोस्तों इस फंड के अंदर बड़े बड़े क्राइसिस भी आए हैं, लेकिन उन्हें पार करने के बाद भी फंड ने जो रिटर्न है वो कमाल का दिया है। सबसे बड़े करेक्शन की अगर हम बात करें तो वो दो हज़ार बीस के अंदर था। यहाँ पर एक बड़ा करेक्शन था सात आठ परसेंट से ज़्यादा का, क्योंकि स्टॉक मार्केट उस वक्त क्रैश हुआ था और दोस्तों इस फंड का रिटर्न भी उस वक्त नेगेटिव में पंद्रह सोलह परसेंट तक चला गया था। लेकिन अगर हम लॉन्ग टाइम की बात करें तो आप देख सकते हैं कि फंड ने लगातार जो रिटर्न है वो काफ़ी बेहतरीन दिया है। लेकिन दोस्तों आने वाले टाइम में इस फंड के अंदर आपको ज़्यादा नहीं सिर्फ रिटर्न मिल जाता है पच्चीस परसेंट का। और यहाँ पर आप बड़ा फंड बनाना चाहते हैं बारह सौ पचानवे रुपये एस I P के थ्रू, या फिर आप सत्ताईस हज़ार आठ सौ पचास रुपये निवेश करके एक बड़ा फंड बनाना चाहते हैं तो कैसे और कितने टाइम में ये पैसे आपको मिल सकते हैं, चलिए इसे कैलकुलेट करके हम समझते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं एस I P की। आप एक हज़ार दो सौ पचानवे रुपये यानी कि बारह सौ पचानवे रुपये मंथली निवेश करते हैं एस I P के थ्रू। यहाँ पर पच्चीस परसेंट का रिटर्न अगर आपको मिल जाता है, इतना हम एक्सपेक्ट करते हैं आने वाले टाइम के लिए। और दोस्तों अगर आप आठ साल तक इस एस I P को कंटिन्यू करेंगे तो एक लाख चौबीस हज़ार रुपये एस I P के थ्रू आप निवेश करके तीन लाख पचानवे हज़ार रुपये का फंड बना सकते हैं और दो लाख इकहत्तर हज़ार रुपये का इसमें रिटर्न होगा। लेकिन अब सोलह साल की अगर बात की जाए तो यहाँ पर अब आपको कमाल का बेनिफिट मिलेगा, क्योंकि आप एस I P के थ्रू सिर्फ दो लाख अड़तालीस हज़ार निवेश करके बत्तीस लाख इकसठ हज़ार तक फंड बना सकते हैं और तीस लाख रुपए का इसमें रिटर्न होगा। लेकिन दोस्तों अगर आप चौबीस साल तक इस एस I P को कंटिन्यू करते हैं तो यहाँ से अब आपको दो करोड़ चालीस लाख रुपए से ज़्यादा का फंड मिलेगा, दो लाख छत्तीस हज़ार का रिटर्न, और इसमें आप एस I P के थ्रू तीन लाख बहत्तर हज़ार का निवेश करेंगे। लेकिन तीस साल में बारह सौ पचानवे रुपये महीना निवेश करते रहने से कुल चार लाख छियासठ हज़ार रुपये आप निवेश करके दस करोड़ इकसठ लाख रुपए तक फंड बना सकते हैं और दस करोड़ छप्पन लाख रुपए का इसमें रिटर्न होगा। अगर आप लमसम सत्ताईस हज़ार आठ सौ पचास रुपये का निवेश करते हैं, पच्चीस परसेंट का रिटर्न आपको मिलता है, तो दोस्तों आठ साल के अंदर इस सत्ताईस हज़ार आठ सौ पचास रुपये से आप एक लाख पैंसठ हज़ार का फंड बना सकते हैं एक लाख अड़तीस हज़ार का इसमें रिटर्न होगा। लेकिन सोलह साल तक अगर आप इस पैसे को निवेश करके छोड़ देते हैं तो इससे अब आप लगभग दस लाख रुपए का फंड बनाएंगे, नौ लाख इकसठ हज़ार का रिटर्न। लेकिन दोस्तों अगले आठ साल और इस पैसे को आप निवेश करते हैं तो आप चौबीस साल में आपके पास अट्ठावन लाख सत्तानवे हज़ार रुपये का एक बड़ा फंड होगा और अट्ठावन लाख रुपए से ज़्यादा रिटर्न। लेकिन तीस साल में अब आपके पास इस सत्ताईस हज़ार आठ सौ पचास रुपये की फाइनल वैल्यू दो करोड़ चौबीस लाख रुपए से ज़्यादा होगी। यानी कि इसमें आप कम पैसे निवेश करते हैं लमसम और आपको रिटर्न अच्छा मिलता है, तब भी आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं। जबकि दोस्तों अगर हम इस फंड के करंट एन ए वी के नेट एसेट वैल्यू के प्राइस की बात करते हैं तो यह है thirty six rupees seventy one पैसे का। यानी कि आप जो भी पैसा निवेश करेंगे, चाहे इसे आप लमसम निवेश करें, एस I P के थ्रू निवेश करें, तो आपको करंट एन ए वी के प्राइस से ही यूनिट अलॉट की जाती हैं। जबकि हम रेटिंग की बात करें तो फंड की रेटिंग अब तक काफ़ी शानदार फोर है। छः हज़ार एक सौ पच्चीस करोड़ रुपए लोगों ने इस plan में निवेश किए हैं। फंड का यू एम अभी काफ़ी बढ़िया है। एस I P यहाँ पर आप मिनिमम सौ रुपये से कर सकते हैं। दोस्तों लमसम अभी इस फंड के अंदर बंद है, जब स्टार्ट होगा तो आप लमसम भी निवेश कर पाएंगे। लेकिन दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है mutual funds के अंदर होल्डिंग। यहाँ पर अगर बात करते हैं तो कुल मिलाकर इक्यावन स्टॉक हैं जिनमें पैसे को निवेश किया गया है। लेकिन अगर हम टॉप होल्डिंग की बात करें तो इसमें I D F C, Quess Corp, B S F India, Radico Khaitan, Gujarat Pipavav port, U T I asset management company, Netweb technology, यानी कि दोस्तों ये ऐसे स्टॉक हैं स्मॉल कैप कैटेगरी के जिसके अंदर आपको ग्रोथ काफ़ी शानदार मिल सकती है और इन्हीं स्टॉकों में अलग अलग परसेंटेज में पैसे को निवेश किया गया है। जबकि दोस्तों अगर हम इक्विटी सेक्टर लोकेशन की बात करते हैं तो सबसे ज़्यादा पैसा निवेश किया गया है फाइनेंशियल सेक्टर के अंदर सोलह परसेंट, इसके अलावा services sector, health care, capital goods, other sector, technology, chemical sector, consumer staple, metal and mining, construction, यानी कि दोस्तों सारे ही सेक्टरों के अंदर अलग अलग परसेंटेज में पैसे को निवेश किया गया है, जिसकी वजह से ग्रोथ आपको काफ़ी शानदार मिल सकती है। दोस्तों अगर बात की जाए फंड के एक्सपेंस रेशियो यानी कि खर्चे की, तो ये भी कम है zero point three zero percent का, यानी कि जो भी खर्चा होता है mutual funds का ये पैसे काट कर ही आपको करंट एन ए वी के प्राइस से यूनिट लॉट की जाती है। जबकि mutual funds में आपको दस परसेंट का L T C G tax देना होता है एक साल के बाद अगर आपको एक लाख से ज़्यादा का प्रॉफिट होता है तब। यहाँ पर फंड मैनेजमेंट टीम की बात की जाए तो दोस्तों इस फंड को मैनेज कर रहे हैं चंद्र प्रकाश पतियार दो हज़ार अठारह से और जितेंद्र खत्री दो हज़ार तेईस से। और दोस्तों tata ए एम सी के पास एक लाख पैंतालीस हजार करोड़ रुपए से ज़्यादा का यू एम है। एसेट के हिसाब से रैंक फोर्टी नंबर पर है। नाइनटीन नाइंटी फाइव को ये फंड हाउस स्टार्ट हुआ था। तो दोस्तों tata ए एम सी के अंदर अगर आप इस फंड के अंदर यानी स्मॉल कैप फंड में कम पैसे भी निवेश करते हैं तो आप एक बड़ा फंड बना सकते हैं सिर्फ बारह सौ पचानवे रुपये से। लेकिन जब इसके अंदर लमसम स्टार्ट होगा तो आप कम से कम पैसे लमसम में निवेश करके एक बड़ा फंड बना पाएंगे। mutual funds के अंदर शॉर्ट टर्म में करेक्शन आते रहते हैं, लेकिन अगर आपका टारगेट है एक बड़े फंड बनाने का, थोड़ा सा आप इंतजार कर सकते हैं, तो यहाँ से आप एक शानदार फंड बना सकते हैं। दोस्तों इस वीडियो से रिलेटेड अगर आपका कोई क्वेश्चन होता है तो आप हमें ज़रूर बताइए। अपने फ्रेंड्स के साथ वीडियो को शेयर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। धन्यवाद।